दोस्तों गुड मॉर्णिंग मैं हाजिर हूँ अनुप सुकला आपके अपने चैनल यूट्व पर दोस्तों आपका बहुत-बहुत स्वागत है हमारे चैनल इस्पेसल क्लासिज मैथ हैं फिजिक्स में दोस्तों आज हम क्लास 12 की फिजिक्स और उसका लेशन है बैद दो चाल हैं वो 10 प् Nord है उनको पहले हम आपको बता दे रहे हैं कौनकों से पॉइंट है उसके बाद उनके बारे में हम आपको बताएंगे पहला पॉयंट है हमारा बैद धारा इलेक्ट्रिक करेंट क्या होती है ड्राइट देखिए अगर कोई हमारे पास कुई चालक है कोई तार है या कोई परिप्र्यत है तो जब उसमें आवेस जाता है आवेस फ्लो होता है तो आवेस के फ्लो होने को ही हम current कहते हैं आवेस एक सेकंड में जितना जाता है उसके उस quantity को ही हम current कहते हैं देखे दोस्तों current को हम I से लिखते हैं I बराबर होता है Q upon t अब यहाँ से इसके हम definition बनाएंगे current क्या है किसी भी परिपत में अगर कुछी upon में लिखा है उसे बोलते हैं एक आंग unit upon में time है एक आंग time यानि की unit time यानि की एक आंग समय तो बैदुधारा क्या होगी किसी भी परिपत में एक आंग समय में प्रवाहित आवेश को बैदुधारा कहते हैं इसे i से प्रदर्शित करते है i is called to q by t इसकी unit दोस्तों एक चीज़ हमने आपको पहले भी बताया था आज फिर हम आपको बता रहे हैं आप formula याद करिए formula याद रहेगा उस से आप उसके यूनिट क्या होती है koolam तो उपर आगया koolam और नीचे समय की unit क्या होती है second इसकी unit आगए koolam पर second या इसी की दूसरी unit होती है इसको याद कर लिजे ampere ओके दोस्तों तो पहला point हमारा था बैदुधारा electric current ये आपको समझ में आगया ये कैसी quantity है ये अदिस्रास ही है अदिस्रास क्या होती है scalar quantity जिसमें सिर्फ परिमार होता है magnitude होता है direction नहीं होता है अगर current में direction होती तो देखी क्या होता अब आप जानते हैं कि आपके घर में एक साथ बहुत सारे operator लगे हुए बहुत सारे बल्ब लगे हुए है पंक्य लगे हुए है और सारे electric instrument लगे हुए है अगर current की एक direction होती तो वो एक instrument में जाती है और दूसरे में नहीं जाती राइट मेरी बास समझ रहे है लेकिन ऐसा होता नहीं है सभी में जाती है तो इससे हम क्या निसकर्स निकालते है कि पैदुधारा क्या है एक अधिस रासी है जैसे आपको एक हम डाइग्राम के माध्यम से बताना चाहेंगे देखिए current आ रही है 5A की यहां से हमने दो अलग-अलग circuit जोड लिए current इधर और इधर दोनों जा रही है इधर 3A की जा रही है तो इधर 2A की जा रही है यानि कि जितनी current आ रही है current का जितना परिमार है magnitude value वही है लेकिन इसमें direction कोई नहीं है राइट दोस्तों पहली बात आपको समझ में आ गई बैदुधारा किया है उसकी unit किया है उसका formula किया है यह राज कैसी है ओके अब हम दूसरे पॉइंट की तरह आते हैं हमारा दूसरा point है धारा घनत धारा घनत क्या होता है current density देखिए दोस्तों अभी हमने आपको बताया था कि किसी भी हमें physical quantity की definition निकालनी है तो उसका हम formula याद करते हैं देखिए धारा घनत current density होती है इसको हम मुढ लिए जैंते हैं और जैशल्टू क्या होता है आई अपाउन ए बहुत बात ध्यांसे समझाजिए धारा घनत current density को हम जैसे लिए कि एपिए पॉन एइ क्या है current और एक यह एरिया चेत्रफल कोई चीज नीचे लिखी हो अपन में लिखी हो तो उसे बोलते हैं unit तो unit area में किसी भी circuit के किसी वितार के unit area में जो current जाती है उसे ही उसे क्या कहते है current density धारा घनत धारा घनत क्या है किसी परिपत के एकांग चेत्रफल में बहने वाली धारा को धारा घनत कहते हैं फिर से सुनिए बड़े का मतलब एकांग बड़े में ए है तो एकांग चेत्रफल में बहने वाली धारा को धारा घनत कहते हैं इसे जैसे पुरतासित करते हैं इसकी युनिट क्या होगी यहां से यॢिनिकाल लिए आइकी क्या हो गई एम-पयर और एरिया का क्या हो गई मीटर स्कुर्वार एम-पयर पर मीटर स्कुर्य और दोस्तों यह कैसी राशी है यह vector quantity है, सदिस राज, ओके, तो दो पॉइंट आपको समझ में आ गए, पहला पॉइंट बैदु धारा क्या है, किसी भी बैदु परिपत में एक आंग समय में बहने वाले आवेश को बैदु धारा कहते हैं, दूसरा धारा घनत तो क्या है, किसी परिपत के अनुप्रस्त काड़ के एक आंग छेत्रफल से गुजरने वाली धारा को धारा घनत तो कहते हैं, आपके दो पॉइंट हो गए, तीसरा पॉइंट अनुगमन वेग, जिसे हम कहते हैं, डेफ्थ वेलासिटी, देखिए दोस्तों, तीसरा पॉइंट हमारा क्या है, अनुगमन वेग, अनु इस वायर में, इस वायर की सिरों को अगर हम बैटरी से जोड़ दें, बैटरी में जानते हैं, एक सिरा प्लस होता है, और एक सिरा माइनस होता है, तो अगर हम किसी वायर, इसे मिनमाली ये वायर है, A और B, इसके इन सिरों को बैटरी से प्लस और माइनस से जोड़ दें, त तो जब बैदुच्चेत्र में यह मुक्तिलक्टान होंगे, मुक्तिलक्टान यानि जिन पर चार्ज है, निगेट होगा, तो उन पर फोर्स लगेगा, और जो फोर्स लगेगा उसी डारेक्शन क्या होगी, एलेक्ट्रिक फिल्ड की आपोजिक डारेक्शन में, दोस्तों में इसका है तो इलेक्ट्रीक फिर्ड के आप ओजिडर लगता है, ओके दोस्तों यह इलेक्ट्रान है, उत् wtा फोर्स लगएगा, वो किग्दर लगएगा, उत्वा से डिर्एट्र बाइह, कि आप वरिमी पर जीचरा है, तो जब इलेक्ट्रान पे फोर्स लगता है तो वो आउसत वेग को अंगवन वेग कहते हैं, अब आप फिर से एक बार समझ लेजे, अंगवन वेग क्या है, डेफ्ट विलासिटी क्या है, जब किसी तार के सीरों को एसी बैटरी से जोड़ा जाता है, तो उसके सीरों के बीच बैदुच्षेदर उत्मन हो जाता है, जिसके करण उसमें उपस्तित मुक्त इलक्टानों पर बल लगता है, और वे इलक्टान बैदुच्षेदर की विप्रिदी सामें, तार की लंबाई में चलने लगते हैं, सभी इलक्टानों के चलने के आउसत वेग को अंगवन वेग करते हैं, ओके दोस्तों, और इसे वीडी से प्रश क्या रिलेशन है, देखे, यह मोस्ट इंपोर्टन हेडिंग आगा इस लेशन की, बैदुधारा आई, और अंगमन वेग वीडी में संबंध, रिलेशन बेट्वें एलेक्टिक करेंट और करेंट देंसिटी, राइट दोस्तों, देखे, इसके लिए क्या करेंगे, हम मान ल इसमें एकांक आयतर में, यूनिट वैलू में, जो इलेक्टानों की संख्या है, वह स्मॉल एन है, और इसके अंदर जो इलेक्टान चल लें, उनका अंगमन वेग, डेफ्ट वेलास्टी क्या है, वीडी है, दोस्तों, फिर से सुनिए, हमने मान लिया है, कि हमारे पास एक एक कंडेक्टर है, उसका जो सिरा है, इस सिरे का जो एरिया है, वो कैपिल ए है, राइट, और इसके यूनिट वैलू में, यह एकांक आयतर में, मुक्त इलेक्टानों की संख्या, एसमॉल एन है, और जो इलेक्टान इसके अंदर है, उनका अंगमन वेग, वीडी है, ओके, इतनी बात समझ रहे है, तो देखे, एक सेकेंड में, यहां से इस सिरे से गुजरने वाले लेक्टान क्या होंगे, अगर हम मान ले रहे हैं, जो इलेक्टान है, उसका आंगमन वेग वीडी है, वीडी का मतलब जो इलेक्टान यहां पर है, वो एक सिरे से कितने इलेक्टान निकलेंगे जितने इतभी जगे में होंगे मेरी बात भूद द्यान समझे जितने इस आयत उन में होंगे राइट उतने एक सेकेंड में कि certified ऐखल एक yük उतने एक सेकढ़ में यहां से इलैक्टान फिरेंक अबроб इतने गार सिंट आयपने है इसकी उचाई इसमें आधार कचेटफ़ल किया ए और उचाई किया ए वी डी तो इस जगी गाःतन क्या हुआ ए इंटु वी डी राइट एक आंक आइतन में मुक्तिलक्तानों की संख्ञा इसमॉल एच एक आइतन में तो इतने आयतन में कितनी होगी Nc into हो जाएगा तो हम इसमें लिखेंगे सीरे से एक सेकेंड में गुजरने वाले इलेक्टानों की संख्या इस सीरे से एक सेकेंड में कितने इलेक्टान गुजरेंगे इसकी संख्या और इसकी संख्या के लिए हम क्या करेंगे भी हम आपको बता रहे हैं यहां से जगे से इस सीरे से इतनी जगे में कितने आयतन होंगे इसलिए इसका आयतन निकालेंगे इसका आयतन क्या होगा? आधार का छेटफल A इंटू उचाई VD यह आयतन आ गया और इसके एक कांग का आयतन में मुक्त इलक्तानों की संख्या कितनी है? तो इस सीरे से एक सेकंड में गुजरने वाले सीरे से एक सेकंड में गुजरने वाले इलक्तानों की संख्या बरावर N, A, V, D ओके दोस्तों यह एक सेकंड की है तो अगर दो सेकंड होगा इसका डबल हो जाएगा तीन से वेकंड होगा तो इसका तीन कुना हो जाएगा अगर टी सेकंड हो सीरे से, T से केंड में गुजरने वाले लक्टानों की संक्या इसमें T से इंटु हो जाएगा N A V D इंटु T, कि T से केंड में इतने इलक्टान गुजरते हैं ओके दोस्तों, तो इसमें करेंड कितनी भई, धारा कितनी भई, उस आई का मन हमें निकालना है देखिए, आइस कल्टू कि आप फार्मुला जानते हैं आइस कल्टे भी हमने को बताया था Q upon T, और Q निकालने का फार्मुला क्या होता है N ही एक पांटी, क्यों निकालने का फार्मुला E अप वार्मुला है n क्या है टी सेकंड में गुजरने वाले इलेक्टानों की संख्या और टी सेकंड में कितने इलेक्टान गुजर रहे थे यह में नीचे निकाल लगखा हैं तो आय सक लट्यू N E A V D into T or into में किया या ए और अपॉन में किया या T तो T से T क्या हुआ, कैंसल हो गया, तो फार्मूला क्या आया, I बराबर N, E, A, VD N, A, VD न्टू टी था, राइट, ये जो N यहाँ पर, ये N की वैलू, N, A, VD, T N, A, VD, T, ये E नहीं था, राइट, ये E था, तो आजाएगा N, E, A, VD ओके दोस्तों, ये हमारा I, और VD में क्या आया, Relation आ गया, बस समझ में आ रही है, Lesson समझ में आ रहा है, बहुत ही Most Important Lesson है, छोड़ी-छोड़ी बाते हैं, जो आपको ध्यान रखना है, Important हैं Board के लिए, तो आपकी, अभी तक हमने चार Heading बता दी, पांचवी Heading क्या होती है, बैदुत प्रतिरोध, जिसे हम इंगलिस में कहते हैं, Electric Resistance, देखें, अगला Point, अगला Point है, बैदुत प्रतिरोध, बैदुत प्रतिरोध, बैदुत प्रतिरोध, जिसे इंगलिस में क्या कहते हैं, Electric Resistance, अब देखें, बैदुत प्रतिरोध क्या होता है, फिर इसके लिए आप Formula याद रखें, बैदुत प्रतिरोध, किसी विधाउत का बैदुत प्रतिरोध, R बराबर होता है, V upon I, अर्थात, किसी तार के सिरों पर लगाया गया वीभो, और उसमें बहने वाली धारा के अनुपात को उसका बैदुत प्रतिरोध कहते हैं, फिर से सुनिए, किसी तार के सिरों पर लग यह होता ही और दूसरी यूनिट क्या होगी बोल्ट पर सेकेंड इसकी यूनिट क्या होगी है जो इसका इश्का शेईंलby में फिराों घरकों हाल्ट में हमारे पास च्राग्विक ऑ intrigue इस conductor की भावतिक पूर्चाह Lucky कैने बहुतिक वास्ताहिए जो हमने आँच से दिखता है या इस पर स्कंद से पता चलता है और रहाउनिक वह होता है जो देखता नहीं तो बहुति प्रिवर्तनने उन्हर और दोम पर लगा सके लंबाई और और कि इस कीसी चालों की भावतिक OS Force में कोई परिवर्तन ने को तो इसके सिराऊ पर लगाया गया विभो इसमें बहने वाली धारा के और मान पाती होता है अर्थार जैसे से विभो का मान बढ़ाएंगे वैसे उसकि धारा का मान भी क्या होगा बढ़ेगा देखिए अगला पॉइंट आपका है ओम सला ओम कानियम ओम का नियम और ओम का नियम क्या याद रखना है किसी चालक तार की शीरों पर लगाया गया विभो उसमें बहने वाली धारा के अनुक्रमान पाती होता है वी अनक्रमानपाती आई फिजिक्स में आप जानते हैं अनक्रमानपाती गर निसान हरादें बराबर आता है नेतांग आता है आ इन्टू आई इसी आर को ही क्या गहते हैं ओम नेतांग कहते हैं इसी आर को ही ओम नेतांग कहते हैं ओके और इसे इसी धातु का बैदत प्रत्र जाएगा दोनों की बीच में ग्राक नीचे तो यह के सीधी लाइन आती है यह important है अगर सीधी लाइन नहीं आएगी तो इसका मतलब वो ओम के नियम का पालन नहीं करता है मेरे बहुत समझलें तो आपका ओम्ष्ला हो गया अब इस ही में अगला आते हमारा साथमा पोइंट है विच्षट प्रतिरोद मोस्ट इंपोर्डेन विच्ष्ट प्रतिरोद क्या है देखें विशिष्ट प्रतिरोद जिसे कहते हैं इस स्पैस्फिक रजिस्टेंस विशिष्ट प्रतिरोद विशिष्ट प्रतिरोद जिसे हम क्या कहते हैं इस स्पैस्फिक इस स्पैस्फिक रजिस्टेंस देखिए अब विशिष्ट प्रतिरोद हम कैसे निकाले इसके लिए आपको द तो आपका resistance होता है, आर होता है, यह लंबाई की अनुक्रमान पाती होता है, अगर लंबाई हम बढ़ाते जाएं, तो उसका प्रतिरोध भी क्या होता है, बढ़ता जाता है, दूसरी बात, अगर हम शेत्रफल बढ़ाते जाएं, तो प्रतिरोध क्या होता है, घरता है, यानि कब प्रतिरोध उतना कम होता जाय गा यानि की प्रतिरोध एयरिया के Would क्रमानito payondi inversely proportional अब देखिए करें इन दोनों को मिला दें तो Arg uniros Крас county and upon हैं। आप र्फिसिक्स में जान थे अन्मय्पादी का निसान अजान रhate यह लोगा परणादी का निसान और एक कांस्टेंड आता है और देखिए इसमें constant क्या आता है रो आता है र इसकल टू रो एल अपॉन ए ओके दोस्तों अब रो की वैलू निकालेंगे तो देखें क्या आएगा रो इसकल टू रो इसकल टू आर ए अपॉन एल यह हमारा फार्मूला आ गया ओके अब इससे हम डिफनीशन निकालेंगे इसके इसल Eminent कैसे ढिलेगी यह आप समझे देखें GAR है और क्या होता है इसी भी चाहलक का ब्रेद है इसका मतरत ऑो यह क्या है छेत्रफल छेत्रफल कामातरक मीटर स्क्वर्ण एल क्या है एल क्या है दंबा इलंबाई का मात्रक मीटर तो अगर इसका हम मातरक निकाले और का आ ग right और इसके definition क्या होगी देखें, definition के लिए हम क्या करेंगे, इसके definition के लिए अब देखिए हमारे पास formula रो बराबर R A upon L, हम माल लेंगे, put कर लेंगे, माना L a is called to 1 meter, a is called to 1 meter square, अभी दोनों वैलों को इसमें रखेंगे, तो R is called to R into 1 upon 1, is called to R आजाएगा, right, इससे इसके definition क्या निकलेगी, किसी अधातु का विशिस्ट प्रतिरोद, इस specific resistance, उस अधातु के प्रतिरोद, अर्था resistance के बराबर होता है, जबकि तार की लंबाई कितनी हो, एक मीटर हो, और उसके सीरे का छेत्फल कितना हो, एक मीटर स्क्वार हो, ओके दोस्तों, तो इसकी definition क्या होगी, किसी अधातु का विशिस्ट प्रतिरोद, एक मीटर लंबी छण के, एक मीटर स्क्वार छेत्र फल के प्रतिरोद के बराबर होता है, इसे हम कहते हैं, विशिस्ट प्रतिरोद, ओके दोस्तों, अब इसी में अगली heading हमारी आती है, विशिस्ट चालक्ता, इस स्पैस्फिक कंडेंस्टेंस, विशिस्ट चालक्ता क्या है, विशिस्ट प्रतिरोद के ब्यूद करम को विशिस्ट चालक्ता कहते हैं, देखे, विशिस्ट चालक्ता को हम किसे लिखते हैं, विशिस्ट चालक्ता होती है, सिग्मा, विशिस्ट चालक्ता, विशिस्ट चालक्ता मुदला specific content tense इसे हम लिखते हैं सिग्मा से और सिग्मा कल्टू होता है वन अपन रो इससे इसके definition निकाल लिए किसी धाद की विसिष्चालक्ता उस धाद के विसिष्प्तिरोद के व्यूत करब के बराबर होती है और इसकी unit क्या होगी जो उसकी unit थी और नीचे आएगी ओम-meter तो इसकी unit किया आएगी ओम की power minus one और मीटर की पावर माइनेस वन ओके दोस्तों तो आपको ये विसीश्चा लगता भी समझ में आ गई होगी अगली हीडिंग है अनोमी परिपत अनोमी परिपत क्या है जैसा इसका नाम है जो परिपत ओम के नियम को पालन नहीं करते अनोमी परिपत अनोमी परिपत क्या होते है वे परिपत जो ओम के नियम का पालन नहीं करते हैं उन्हें हम अनोमी परिपत कहते हैं और इसमें दो आते ही इंपोर्टेंट है याद रखना एक्जाम में इसके एक्जाम्बिल पूछे जाते हैं नमबर वन टार्ज का बल्ब और दूसरा डायोड वाल्ब डायोड वाल्ब तो ये दोनों पॉइंट याद रखिएगा तो दोस्तों आज हमने इस लेशन का आपको 70% आज समझा दिया अब आप इसको समझिएगा अच्छे से तैयार करिएगा अगर इसमें कोई कंफ्यूजन है तो आप मुझे कमेंट करिएगा मैं आपको दुबारा बताऊंगा इसमें 30% और बचाए हम कोशिस करेंगे कि आज ही 46 घंटे में आपको वही मिल जाएगा तो पूरा लेसन आपका कंप्लीट हो जाएगा फिसके आपको निमरकल बताएगे दोस्तों लास्ट में सिर्फ हम आपसे इ करिए हमारे वीडियो को लाइक करिए और अधिक से अधिक अपने दोस्तों को हमारी चैनल से जोड़िया तो ओके दोस्तों आज के लिए सिर्फ इतना ओके थाइंक्स नमस्कार